बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपके साथ आज का जो डॉलर का और riyal का रेट है जी मुख्तलिफ बैंकों के हिसाब से और आज का जो एक्सचेंज रेट रहा अब वो शेयर कर दूंगा मैं। सबसे पहले तो आप ये बैकग्राउंड इंजॉय कर लें जी, देख लें माशाअल्लाह। और मैं इस वक्त आप बोल रहे हैं कि एक जगह के ऊपर बैठे हुए थे, फैमिली आई हुई थी, फैमिली के साथ मैं भी था। तो नीचे माशाल्लाह इस तरफ देख लें ये पानी चल रहा है। अब पंजाब में यार आपको पता है पंज दरियावां दी धरती, <laughs> इसको पंजाब बोलते हैं। तो ये भी नहर है, दरियाई पानी है। तो बहरहाल जी अगर डॉलर के मुतल्लिक बात करें तो वही कल वाला रेट आज भी रहा, तकरीबन तीस चालीस पैसे आज डॉलर बड़ा नीचे हुआ, फिर भी दो सौ सत्तर रुपये प्लस में ही है। अगर riyal rate के मुतल्लिक बात करें तो आपको पहले मैं एक्सचेंज रेट आज का बता दूं जी, पाकिस्तानी रुपए के हिसाब से आज का रेट है जी तिहत्तर रुपये सत्तर पैसे, कल की निस्बत मज़ीद बेहतरी हुई है इसमें। अगर India की बात करें बाईस, बांग्लादेशी टके की बात करें तो तकरीबन उनतीस टके आप बोल रहे हैं। और मुख्तलिफ बैंकों के हिसाब से बता दूं आपको, ओपन मार्केट की वैसे बात करें riyal rate की तो पाकिस्तान में इस वक्त पचहत्तर रुपये सेवेंटी फाइव के अराउंड में भाई पाकिस्तान में भी riyal बाय किया जा रहा है। अच्छा, ऐसे बाई कोई ना, मैं बोलता हूँ कि ऐसी फिल्में हैं ना, ये जो एजेंट होते हैं, आप इनसे बाय करने चले जाएँ सत्तर रुपये से ना आ रहे हैं, जब आप इनको देने जाएंगे फिर साढ़े चौहत्तर पचहत्तर बोल रहे हैं भी। ऐसे अब, अब पचास पैसे का डिफरेंट होना चाहिए यार, ज़्यादा से ज़्यादा दो ढाई रुपये का डिफरेंट सुनाते हैं बंदे को। बहरहाल जी अगर मुख्तलिफ बैंकों के हिसाब से बात करें तो इनमें तहवील राजी यानी कि राजी बैंक की अगर हम बात करें तो इनका आज का रेट भाई तिहत्तर रुपये बारह पैसे, दस सत्रह और तेईस riyal इनकी फ़ीस है जी। एंड अगर वेस्टर्न यूनियन की बात करें तो इनका आज का रेट तिहत्तर रुपये छत्तीस पैसे, दस सत्रह और तेईस riyal भाई इनकी भी फीस है। एंड अगर मनीग्राम की बात करें तो मनीग्राम का आज का रेट भाई तिहत्तर रुपये बीस पैसे, दस सत्रह और तेईस riyal इनकी भी फीस है जी। एंड अगर टेली मनी यानी कि ए एन बी बैंक की हम बात करें तो इनका आज का रेट भाई तिहत्तर रुपये पैंतीस पैसे, दस सत्रह और तेईस riyal इनकी भी फीस है। अगर एस टी सी पे की हम बात करते हैं तो इनका आज का रेट तिहत्तर रुपये दस पैसे, दस सत्रह और तेईस riyal फीस के साथ। एंड अगर फौरी बैंक यानी कि बैंक जजीरा की हम बात करें तो इनका आज का रेट तिहत्तर रुपये चौतालीस पैसे, इनका भी रेट हाई है, दस सत्रह और तेईस riyal इनकी फ़ीस है। इंजाज बैंक की अगर हम बात करें तो इंजाज बैंक का भाई आज का रेट तिहत्तर रुपये सत्रह पैसे, दस सत्रह और तेईस riyal फीस के साथ। एंड अगर बात करें क्विक पे की तो क्विक पे का भाई आज का रेट तिहत्तर रुपये बत्तीस पैसे, दस सत्रह और तेईस riyal इनकी भी फीस है। आने वाले दिनों के अगर मुतल्लिक बात करें तो मिसाल के तौर पर अभी आप riyal भेज देंगे तो आपको तकरीबन डेढ़ से दो रुपये riyal सस्ता हुआ है। अगर आने वाले दस पंद्रह दिन बीस दिन बाद की बात करें तो भाई riyal rate का वही फिर सेवेंटी फाइव सेवेंटी सिक्स के अराउंड में रेट होगा। और अगर बात करें हम दो तीन माह की तो मेरे मुताबिक भाई riyal एट्टी यानी कि अस्सी के ऊपर पहुंच जाएगा दो तीन माह के बाद। बाकी आप भाइयों की मर्जी है जी, ज़ाहिर सी बात है मजबूरियाँ होती हैं परदेसियों को, जिन्होंने भेजने होते हैं वो भेज देते हैं, जिन भाइयों ने भाई सेव करने हैं वो सेव कर लेते हैं।